Hello friends, आप देख रहे हो Anytime Tips. आज के इस वीडियो में बात करेंगे digital seva portal में आपको कैसे काम करना है। अगर आप एक नया VLE हो तो वीडियो लास्ट तक जरूर देख सकते हो, अगर आप एक पुराना VLE हो तो वीडियो को स्किप कर दो, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ आपका टाइम बर्बाद हो। चलिए इस वीडियो में बताएंगे क्या digital seva portal को लॉगिन करेंगे और उसमें किस तरह से काम किया जाता है, कैसे बैलेंस सेट किया जाता है, मतलब पूरा फुल जानकारी देंगे। आखिर इसमें क्या-क्या फंक्शन मिलता है। अगर आप नया आईडी ले चुके हो तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद digital seva portal कैसे काम करता है, कैसे क्या होता है, क्या-क्या ऑप्शन है, इसके बारे में कहीं से आपको जानकारी लेने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले ये बता देना चाहते हैं, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो सबसे पहले हम digital seva portal login कर लेते हैं। सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करते हैं। यहाँ पर देखो कुछ लिंक अटैच होता है, जैसे कि CSC registration करना है तो यहीं पर आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करोगे तो रजिस्ट्रेशन लिंक में पहुंच जाओगे। अगर आपको डीजी पे डाउनलोड करना है तो यहाँ पर देखिए लिंक दिया गया है, यहाँ पर क्लिक करोगे तो डीजी पे का ऑफिशियल साइट में पहुंच जाओगे। फिर उसी तरह यहाँ देखो केयर का ऑप्शन है, आरडी, आरडी सर्विस का मैनुअल यहाँ पीडीएफ दिया गया है, आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर देखो डाउनलोड हो चुका है। मॉर्फो का आरडी सर्विस कैसे इंस्टॉल करना है, साथ में CSC कनेक्ट का लिंक भी है और डीजी मेल का लिंक भी है। और यहाँ टर्म कंडीशन भी आप देख सकते हो, न्यूज लेटर भी यहीं से देख सकते हो। तो चलिए हम यहाँ डायरेक्ट अभी लॉगिन में क्लिक करते हैं और लॉगिन करने के बाद आपको दिखा देते हैं आखिर इसमें काम कैसे होता है और क्या-क्या फंक्शन आपको देखने को मिलता है। क्योंकि बहुत सारा VLE को आईडी मिल चुका है, बहुत सारे VLE ने मुझे व्हाट्सअप भी किया है, मेल भी किसी किसी ने किया है कि कैसे काम करे, सर्विस कैसे एक्टिवेट करे, बहुत सारा व्हाट्सअप में चैट देखने को मिला है। तो सबसे पहले देखिए, जैसे ही अपना CSC portal login कर लेते हो, digital seva portal जैसे ही लॉगिन कर लेते हो, सबसे पहले यहाँ एक ऑप्शन मिलता है सर्च का। तो यहाँ कोई भी सर्विस हो आप यहाँ सर्च कर सकते हो। तो जैसे कि अभी हम यहाँ लिख देते हैं फास्ट टैग, फास्टैग लिखोगे तो फास्टैग का सर्विस, सॉरी यहाँ स्पेलिंग गलत हो गया था, फास्टैग लिखोगे सर्च मारोगे तो फास्टैग का जो भी सर्विस है यहाँ शो कर देगा। यहाँ देखिए एक दो तीन चार पाँच कंपनी के यहाँ फास्टैग का सर्विस अवेलेबल है। तो चलिए इसी तरह से ये सर्च बॉक्स काम करेगा। कोई भी सर्विस आपको सर्च करना है तो यहाँ कर सकते हो। हालांकि यहाँ सभी लिखना पड़ता है, सर्च करना पड़ता है। अगर आप यहाँ से सर्च करोगे, यहाँ देखिए सर्विस में क्लिक करके इस सर्च बॉक्स में क्लिक करोगे, जैसे ही जैसे टाइप करते जाओगे वैसे वैसे यहाँ शो करते जाएगा। जैसे कि अभी हम लिख देते हैं पीएम, तो देखिए पीएम रिलेटेड जो भी यहाँ है वो शो कर रहा है। तो इस सर्च बटन कैसे काम करता है वो आपको पता चला। उसके बाद यहाँ देख सकते हो तीन एरो है, आप इसमें क्लिक करोगे तो आपका नाम दिखाई देगा, आपका डीजी मेल आईडी दिखाई देगा, साथ में यहाँ आपका फोटो भी शो करेगा। हालांकि मेरा अभी शो नहीं कर रहा है, लेकिन बहुतों का यहाँ फोटो से शो करेगा जो भी आप फोटो अपलोड किए थे रजिस्ट्रेशन करते वक्त। फिर यहाँ एक ऑप्शन मिलता है डैशबोर्ड, डैशबोर्ड में क्लिक करोगे तो जो जिस डैशबोर्ड पे अभी हो वही शो करेगा। फिर एक ऑप्शन मिल जाता है सर्विस, सर्विस में क्लिक करोगे तो सारा सर्विस यहाँ शो करेगा। हालांकि अगर सर्विस आपको नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर सर्च कर सकते हो। जैसे कि अभी हम यहाँ सर्च करेंगे DG, DG name, DG name search करेंगे तो यहाँ पर देखो डीजी नेम आ गया। जो भी सर्विस आपको चाहिए वो सर्च करो आ जाएगा। तो ये सर्विस वाला ऑप्शन खत्म हुआ। वॉलेट, वॉलेट में देखो यहाँ क्या ऑप्शन आ रहा है, एक समरी है, एक बिल पेमेंट है, एक एड मनी है, एक बैलेंस ट्रांसफर है, रिकवर बैलेंस है और रिचार्ज। चलिए हम इसको बता देते हैं। वॉलेट में क्लिक करोगे, समरी में क्लिक करोगे तो आपके वॉलेट में जितना भी बैलेंस है वो शो करेगा। यहाँ पर देखिए मेरे वॉलेट में अभी दो हज़ार छः सौ दो रुपया पचास बीस पैसा है, तो यहाँ शो करेगा। देखिए मेरे पास ऑपरेटर अभी दो ऑपरेटर है, वो शो कर रहा है। अब यहाँ एलोकेटेड भी शो कर रहा है। अगर ऑपरेटर को आप बैलेंस सेंड करते हो तो यहाँ शो करेगा कि इतना बैलेंस सेंड किए हो। तो ये समरी खत्म हुआ। अब यहाँ E M I and bill payment, E M I bill payment में क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो ये अभी कुछ शो नहीं करेगा। दूसरा बात रहा add add money, add money में क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो एड मनी टू वॉलेट में क्लिक करना है आपको। आपके वॉलेट में अगर पैसा ऐड करना है तो, हालांकि digital seva portal में इंस्टेंट इंस्टेंट पैसा जो ऐड हो जाता है जैसे ही पेमेंट सक्सेस होगा। जैसे कि अभी हम दस दस रुपया रिचार्ज करके दिखा देते हैं, हम पे you money select करते हैं, आप भी पे you money select कर सकते हो। और यहाँ रिमार्क में कुछ भी लिख सकते हो, जैसे कि अभी हम यस लिख देते हैं, कुछ भी लिख सकते हो। सबमिट करते हैं, हम दस रुपया ऐड करके दिखाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलता है debit card, net banking, UPI, UPI select करते हैं, फोन पे सेलेक्ट करते हैं, फोन पे नंबर डालते हैं, वेरीफाई में आपको क्लिक करना है। वेरीफाई में क्लिक करोगे ये यूपीआई जिसके नाम से चल रहा है उसका नाम आ जाएगा। फिर प्रोसीड में क्लिक करोगे आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाएगा, नोटिफिकेशन अलाउ कर देते हैं, मतलब पे कर देते हैं, ये दस रुपया ऐड हो जाएगा। चलिए हम यहाँ आ चुके हैं, मेरा मोबाइल में नोटिफिकेशन भी आ चुका है। चलिए यहाँ पे कर दिए हैं, ये वॉलेट पिन डाल देते हैं। ये मैंने यहाँ से, ये मैंने मोबाइल से पेमेंट कर दिया। यहाँ देखिए पेमेंट सक्सेस हो गया और वॉलेट में रिचार्ज हो गया। जो भी बैलेंस था आपका वो ऐड हो गया है। हालांकि ये ऑटोमेटिक लॉग आउट हो गया है, लॉग आउट नहीं होना चाहिए। अगर किसी कारण लॉग आउट हो जाता है इसी तरह से, फिर से आपको लॉगिन कर लेना है। हालांकि ये नहीं होने वाला है, ठीक है। अभी किसी तरह पता नहीं किस कारण ये लॉग आउट हो गया। अभी हम दिखा देते हैं आपको कि बैलेंस ऐड हुआ कि नहीं। समरी में चलते हैं तो यहाँ पर देखो दो हज़ार छः सौ दो रुपया था, तो अभी दो हज़ार छः सौ बारह रुपया दिखा रहा है, मतलब दस रुपया ऐड हो गया। तो सेम उसी तरह यहाँ पर देखो बैलेंस ट्रांसफर, बैलेंस ट्रांसफर में जाओगे तो आपके आईडी में जितना भी ऑपरेटर रहेगा यहाँ पर शो करेगा। तो चलिए अगर आपको इसको बैलेंस ट्रांसफर करना है तो ये आपके ऑपरेटर में क्लिक करना है, जो भी ऑपरेटर है यहाँ शो करेगा। कम से कम पाँच ऑपरेटर ऐड कर सकते हो। अब यहाँ बैलेंस सेंड करना है तो सौ रुपया से कम नहीं होगा, इसलिए आपको सौ रुपया देना है। वॉलेट पिन डालना है, जो भी आपका वॉलेट पिन है। फिर यहाँ आप कुछ भी लिखो, लेकिन दस करेक्टर से ज़्यादा होना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ लिख देते हैं, ये लिख दिए है, आप देख सकते हो ये लिख दिया है। सबमिट में क्लिक करेंगे तो आपका आपके वॉलेट से जो है दस रुपया माइनस हो गया है, सॉरी सौ रुपया माइनस हो गया और उसके वॉलेट में चला गया। चलिए हम फिर से समरी में क्लिक करके दिखा देते हैं। यहाँ पर देखो सौ रुपया माइनस हो गया है, छब्बीस छब्बीस सौ बारह रुपया था, अभी पच्चीस सौ बारह रुपया दिख रहा है, मतलब मेरे ऑपरेटर के अंदर सौ रुपया ऐड हो गया है। तो ये बैलेंस ट्रांसफर वाला खत्म हुआ। फिर से हम क्लिक करके दिखाई देते हैं। बैलेंस ट्रांसफर में क्लिक करो, जितना भी ऑपरेटर है वो शो करेगा, जिसको भी बैलेंस भेजना है उसमें क्लिक कीजिएगा। फिर जैसे बैलेंस ट्रांसफर किए वैसे कर सकते हो। मान लो आप रिकवर लेना चाहते हो तो रिकवर बैलेंस में क्लिक करोगे, जिस भी ऑपरेटर का बैलेंस वापस लेना है तो यहाँ पर देखो ये ऑपरेटर के आईडी में दो सौ रुपया है, तो हम इसका एक सौ पचास रुपया वापस लेने वाले हैं, ले लिए। अब दस करेक्टर लिखो, कुछ भी लिख दिए, डेढ़ सौ रुपया रिफंड फास्ट। आप सबमिट में क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर देखो डेढ़ सौ रुपया उस वॉलेट से आपके वॉलेट में आ गया है। चलिए हम आपको दिखा देते हैं फिर से समरी में, तो यहाँ डेढ़ सौ रुपया प्लस हो जाएगा। यहाँ पर देखो अभी छब्बीस सौ बासठ रुपया हो गया, तो डेढ़ सौ रुपया आ गया। तो आपने बैलेंस देख लिया। अब चलिए हम चलते हैं यहाँ पर रिचार्ज हिस्टोरी। आप जितना भी आपने आप अपने वॉलेट में रिचार्ज करोगे वो सारा शो करेगा। जैसे कि अभी अभी दस रुपया हम रिचार्ज किए थे फ़ोन पे से, तो यहाँ पर देखो दस रुपया आज के डेट में रिचार्ज किए थे, पे you money select किए थे और ये सक्सेस है। उससे पहले मैंने बीस जुलाई को रिचार्ज किया था, वो अनसक्सेस हुआ था। फिर बीस जुलाई यहाँ पर देखिए, फिर उनतीस जुलाई को देखिए, सॉरी उनतीस जून को देखिए चौदह हज़ार रुपया रिचार्ज किए थे, तो वो भी यहाँ देख रहा है और पे you money से किए थे। अब ये वॉलेट वाला ऑप्शन जो खत्म हो गया। अब चलिए हम पासबुक ऑप्शन में आते हैं। पासबुक ऑप्शन में आप देखिए वॉलेट लेजर में क्लिक करोगे तो यहाँ आप जितना भी लेन देन करते हो वो सारा शो करेगा। जैसे कि दस रुपया पहले मैंने ऐड किया, फिर सौ रुपया ऑपरेटर को भेजा, फिर डेढ़ सौ रुपया ऑपरेटर से वापस ले लिया। अगर आप कोई भी सर्विस में काम करोगे और उसमें बैलेंस कटता है तो वो सारा बैलेंस यहाँ शो करेगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो नौ हज़ार छः सौ इकसठ रुपया, तो ये बैलेंस किस लिए कटा गया है, इसका आई सी आई सी लोम्बार्ड में मोटर थर्ड पार्टी इंश्योरेंस किए थे, मतलब पॉलिसी किए थे, इसलिए यहाँ शो कर रहा है। मतलब जितना भी लेन देन होगा यहाँ सब कुछ शो करेगा। अब चलिए दोबारा आ जाते हैं यहाँ पर रिफंड। मान लो आप किसी चीज़ के लिए पेमेंट किया था, जैसे कि बहुत सारा डिवाइस यहाँ से बाय करना पड़ता है, अगर सस्ता मिले तो आप बाय भी कर सकते हो, और किसी कारण नहीं आया तो वो वो बैलेंस जो आपको रिफंड मिलेगा। या फिर आप ट्रेन वेरेन बुक करते हो और ट्रेन कैंसिल हो जाता है तो वो बैलेंस जब रिफंड मिलता है तो वो बैलेंस यहाँ पर आप शो करेगा रिफंड वाले ऑप्शन में। जितना भी सर्विस में अगर कुछ चीज़ फेल हो जाता है, काम नहीं होता है, तो वो बैलेंस जब रिफंड देता है तो वो रिफंड वाले ऑप्शन में शो करेगा। ये आपको पता चल गया। आप कैशबैक, कैशबैक में देख सकते हो कुछ भी सर्विस में अगर कैशबैक चल रहा है कि इतना काम करो इतना कैशबैक देंगे आपको, तो वो सारा कैशबैक यहाँ शो करेगा। जैसे कि एक बार चार सौ पचहत्तर रुपया मेरा, एक सौ अट्ठा एक सौ अट्ठाईस रुपया, पंद्रह सौ अंठावन रुपया, बारह सौ एक रुपया, उन्नीस रुपया, चौहत्तर रुपया, ये सारा कैशबैक है। ठीक है, ये सारा वॉलेट में आता है। कैशबैक ऑप्शन खत्म हुआ। अब यहाँ देखिए ऑपरे, ऑपरेटर लेजर, तो आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो ऑपरेटर ने क्या क्या काम किया है, कहाँ कहाँ बैलेंस, क्या क्या सर्विस यूज किया है, वो सारा कुछ शो करेगा। आपके अंदर जो भी ऑपरेटर रहेगा वो सारा शो करेगा। अब चलिए ये ऑप्शन खत्म हुआ, ऑपरेटर लेजर। अब देखिए फंड ट्रांसफर का ऑप्शन है। फंड ट्रांसफर में क्लिक करोगे तो आपके अंदर जो भी ऑपरेटर रहेगा उसको कितना बैलेंस सेंड किए है, किस डेट में सेंड किए हो, वो सारा कुछ शो करेगा। जैसे कि मेरे ऑपरेटर को एक एक सौ एक सौ करके दो सौ रुपया ट्रांसफ़र किए थे, जो अभी भी मैंने डेढ़ सौ रुपया वापस ले लिया, वो डेढ़ सौ रुपया जो वापस मिलता है वो यहाँ शो नहीं करेगा, जो सिर्फ ट्रांसफ़र करोगे वो यहाँ शो करेगा। अब ये लगभग ख़त्म हो चुका है वॉलेट वाला ऑप्शन। यहाँ देखिए फंड रिकवर रिवर्व, तो वो फंड आप वाप, आप जो भी फंड वापस लेते हो ऑपरेटर से वो यहाँ अलग से शो करेगा। मतलब आप जो ट्रांसफ़र करोगे वो फंड ट्रांसफ़र में शो करेगा और जो वापस ले लोगे बैलेंस वो यहाँ पर शो करेगा। अब यहाँ शॉपिंग का ऑप्शन है, तो यहाँ पर देखो एक ऑपरेशन एक ऑप्शन है ऑर्डर हिस्ट्री, जो भी सर्विस में काम करोगे वो भी यहाँ शो करेगा डिटेल्स के साथ। जैसे कि किसान क्रेडिट कार्ड के लिए किसी का रजिस्ट्रेशन किए है तो यहाँ डिटेल्स वाले ऑप्शन में क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो टोटल अमाउंट पैंतीस रुपया, इसमें कमीशन चौबीस रुपया मिला है और नब्बे पैसा जो है टीडीएस कटा गया है। तो वो पूरी डिटेल से यहाँ चेक कर सकते हो ऑर्डर हिस्ट्री में। अब यहाँ देखो ऑपरेटर ऑर्डर में क्लिक करोगे तो ऑपरेटर आईडी से क्या क्या यूज हुआ है वो भी यहाँ शो करेगा। तो अभी तक इसने कुछ भी यूज नहीं किया है, तो यहाँ अलग से स्पेशली आप देख सकते हो ऑपरेटर आईडी को चेक कर सकते हो कि आज के डेट में कितना काम किया, क्या क्या किया, वो सारा कुछ देख सकते हो। अब चलिए आ गया है यहाँ अकाउंट ऑप्शन, तो माय प्रोफाइल में अगर क्लिक करोगे तो my profile में पर्सनल इंफॉर्मेशन देख सकते हो, आपका डीओबी देख सकते हो, आपका जेंडर देख सकते हो, आपका ईमेल आईडी देख सकते हो, आपका डीजी मेल आईडी देख सकते हो, आपका मोबाइल नंबर देख सकते हो, आपका स्टेट देख सकते हो। बैंक डिटेल्स में आपका पूरा बैंक डिटेल्स शो करेगा, पैन डिटेल्स में आपका पैन शो करेगा, किसोक डिटेल्स में आपका एड्रेस शो करेगा। अब यहाँ क्लिक करोगे BP BBPS details, Bharat bill payment system, यहाँ क्लिक करोगे तो आपका एजेंट आईडी शो करेगा, आपका mobile number, email ID, PAN number सब कुछ शो करेगा। अब चलिए यहाँ अकाउंट खत्म हो गया, माय प्रोफाइल खत्म हुआ। अब ऑपरेटर में क्लिक करते हैं तो ऑपरेटर भी यहाँ शो करेगा, कितना ऑपरेटर है वो सारा डिटेल शो करेगा। आप कभी भी अब अपना ऑपरेटर का आईडी डीएक्टिवेट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, उसका बैलेंस अभी कितना है वो चेक कर सकते हो। देखिए जैसे कि इस, इस ऑपरेटर आईडी में अभी पचास रुपया बैलेंस है। अब ये ऑपरेटर खत्म हुआ। अब यहाँ कैडेट्स, कैडेट्स के लिए अलग वीडियो बना दिए हैं। अगर आप नहीं जानते हो कैडेट्स क्या है तो दो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कैडेट्स के बारे में अधिक जानकारी ले सकते हो। जैसे कि कैडेट्स अभी तीन रजिस्ट्रेशन किए हैं और आज के डेट में और एक करेंगे। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है कैडेट्स के लिए तो वो वीडियो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो मिल जाएगा। तो ये माई तो ये अकाउंट सेक्शन खत्म हुआ। आप यहाँ देखिए सपोर्ट एक टिकट का ऑप्शन है। मान लो आपके पास कोई प्रॉब्लम है, आपका बैलेंस कट गया है किसी सर्विस को यूज करते हुए और वापस नहीं मिला, दो दिन हो गया, तो आप यहाँ टिकट जनरेट कर सकते हो। टिकट जनरेट करने का ऑप्शन देखिए यहाँ क्रिएट ए टिकट, फिर चॉइस करो, जैसे कि I have done wallet, wallet top up के लिए अगर आपको प्रॉब्लम है तो ये सेलेक्ट करोगे। अगर ट्रांजैक्शन हिस्टोरी को लेके जैसे कि बैलेंस कट गया, बैलेंस पहुंचा नहीं या फिर काम नहीं हुआ तो वो ट्रांजैक्शन में जाएगा। और डीजी मेल रिलेटेड अगर आपको जैसे कि बहुतों ने बोलता है कि मेरा डीजी मेल में कोई भी मेल नहीं आता है, तो यहाँ पर आओगे डीजी मेल सेलेक्ट करोगे और यहाँ बताना है पासवर्ड इशू है या फिर इशू क्लियरेड क्रेडेंशियल या फिर अदर्स, तो आप अदर्स सेलेक्ट करके यहाँ लिख सकते हो कि मेरे डीजी मेल में कोई भी मेल वगैरह नहीं आता है। तो जैसे ही सबमिट करोगे वो तीन दिन टाइम लेता है, तीन दिन के बाद आपका डीजी मेल मैपिंग कर देता है। तो यह सारा सर्विस शो करेगा, जिस भी सर्विस के रिलेटेड आपको जानकारी चाहिए या टिकट जनरेट करना है वो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो लेफ्ट साइड में जो ऑप्शन दिख रहा है वो सारे ऑप्शन के बारे में बता दिए। अब चलिए होम पेज में फिर से क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ ऊपर में शो करता है बहुत सारा टैब, आप टैब भी बोल सकते हो, मेनू भी बोल सकते हो या फिर कैटेगरी भी बोल सकते हो। तो यहाँ कैटेगरी हिसाब से जा सकते हो। जैसे कि इंश्योरेंस सर्विस में जाना है, सिर्फ और सिर्फ इंश्योरेंस के बारे में आपको देखना है तो इंश्योरेंस में क्लिक करोगे तो यहाँ देखो इंश्योरेंस सर्विस सारा शो करेगा। जैसे कि आप अगर आपका नया आईडी है तो इंश्योरेंस के लिए पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। रजिस्ट्रेशन ऑप्शन हालांकि यहाँ नहीं दिख रहा है, अगर आप नया हो तो रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जैसे कि अभी मुझे अगर हेल्थ इंश्योरेंस करना है तो यहाँ पर देखो हेल्थ इंश्योरेंस का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करोगे तो जितना भी हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी है वो यहाँ शो कर रहा है। तो आप इन सारे कंपनी में जो भी चॉइस है, जो भी बोल रहा है कस्टमर, उस कंपनी में आप उसका हेल्थ इंश्योरेंस कर सकते हो। फिर लाइफ इंश्योरेंस है, आप चले आते हैं यहाँ पर देखिए अलग अलग कैटेगरी दिया गया है, सभी में क्लिक करेंगे तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। चलिए गवर्नमेंट वाले में क्लिक करोगे तो गवर्नमेंट में बहुत सारा सर्विस है। यूटिलिटी में क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर गैस, गैस एलपीजी, गैस के लिए यहाँ रिचार्ज कर सकते हो। देखिए एलपीजी गैस के लिए कर सकते हो, वो सारा ऑप्शन यहाँ आपको मिल जाता है। हालांकि इसके बारे में अलग से वीडियो आ जाएगा कि digital seva portal में कितना सर्विस है, साथ में किस किस सर्विस में काम करोगे तो ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। अब यहाँ देखोगे इसे आप फुल स्क्रीन भी कर सकते हो, यहाँ एक ऑप्शन दिया गया है, इसमें अगर जैसे ही क्लिक करोगे तो ये फुल स्क्रीन हो जाता है, मतलब आपका ब्राउजर जो है वो दिखाई नहीं देगा। अगर अगर आपको इसको छोटा करना है तो फिर में फिर से इसी में क्लिक करना है तो ये छोटा हो जाएगा, या फिर ये ऑप्शन आपको दिखाई नहीं दे तो अपने कीबोर्ड में स्केप दबाना है, जैसे ई एस सी लिखा हुआ है वो बटन दबाना है तो ये छोटा हो जाएगा। फिर यहाँ रिफ्रेश का ऑप्शन है, रिफ्रेश कर सकते हो कभी भी, और रिफ्रेश करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जैसे ही होम में क्लिक करोगे ये रिफ्रेश हो जाता है ऑटोमेटिक। यहाँ लॉग आउट का ऑप्शन मिल जाता है आपको। होम पेज में फिर से क्लिक कर देते हैं और यहाँ कुछ होम पेज के बारे में जानकारी दे देते हैं। देखिए जैसे कि शॉर्टकट का ऑप्शन है, शॉर्टकट में कुछ लिंक दिया गया है जो इंपॉर्टेंट लिंक है। साथ में नीचे भी आपको कुछ लिंक जो सर्विस है उस सर्विस का लिंक दिया गया है। न्यू सर्विस के बारे में यह बताया गया है कि क्या क्या न्यू सर्विस ऐड हुआ है। साथ में टेन ट्रांजेक्शन यहाँ आपको दिखाएगा कि आपने लास्ट क्या क्या ट्रांजेक्शन या क्या क्या काम किए थे वो दिखाई देगा। चलिए यहाँ पर जैसे कि अभी भी मैंने डेढ़ सौ रुपया वापस लिया तो यहाँ शो कर रहा है सौ रुपया रिचार्ज किया था वो शो कर रहा है, सॉरी सौ रुपया ऑपरेटर को भेजे थे वो शो कर रहा है, दस रुपया रिचार्ज किए थे वो शो कर रहा है। तो ये सारा कुछ यहाँ शो करेगा। इंपॉर्टेंट लिंक, इंपॉर्टेंट में देखोगे तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर दिखाई देगा। साथ में यहाँ नोटिफिकेशन चलते रहेगा, छोटा सा यहाँ देखो एक बॉक्स है, यहाँ पर नोटिफिकेशन चलते रहेगा, जो भी महत्वपूर्ण सूचना होगा वो यहाँ पर चलते रहेगा नोटिफिकेशन। तो digital seva का पोर्टल के बारे में आपको जानकारी मिल गया होगा कि वॉलेट कैसे रिचार्ज करते हैं, ऑपरेटर में बैलेंस कैसे भेजते हैं, वापस कैसे लेते हैं, डीएक्टिवेट कैसे कहाँ से करेंगे, या फिर ये सारा ऑप्शन कैसे काम करता है, इन सारे ऑप्शन के बारे में आपको पता चल गया। रहा बात सर्विस के बारे में, तो सर्विस के लिए अलग से वीडियो आ जाएगा बहुत जल्द, उसमें कि कितना सर्विस है और किस किस सर्विस में ज़्यादा काम करने से प्रॉफिट होगा। तो इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, वीडियो बहुत लंबा हो गया। उम्मीद करता हूँ आप सभी को पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अगर पसंद ना आया तो डिसलाइक करके जाना। मिलते फिर एक नए वीडियो में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा।